Hello friend, जैसा कि आप जानते हैं कि अपलोड करने की जो Assignment की डेट थी वो 15 जुलाई 2020 को थी और अब वो लास्ट डेट जा चुकी है, तो अब Assignment अपलोड नहीं हो सकते हैं। और हम ये भी जानते हैं कि कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने Assignment अभी तक अपलोड नहीं किया है और वो कुछ वैलिड रीज़न के कारण नहीं कर पाए हैं। यहाँ तक कि लास्ट डेट को इवनिंग के टाइम पे री अपलोड का ऑप्शन भी हटा दिया गया था, जिसके कारण कई ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने Assignment अपलोड करते वक्त कुछ गलतियाँ कर दी थी, तो वो भी अब अपलोड नहीं कर सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा अब परेशान है इस चीज़ से। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि SOL की तरफ से जो गाइडलाइंस आई थी 4th जून को आई थी वो गाइडलाइंस, मैं आपको एक मिनट वो दिखा देता हूँ। सो ये जो गाइडलाइन है वो 4th June 2020 को आई थी, जिसमें आपके Assignment से रिलेटेड सभी चीज़ें लिखी गई थी। और इसमें जो हम जाएंगे तो 7 पॉइंट एक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था जिस टाइम पे हमने गौर नहीं किया था। तो वहाँ पे एक चीज़ लिखी थी साफ-साफ कि the decision to allow those student who could not submit their Assignment as per the schedule notified shall be communicated by the beginning of the August 2020 and according all such left or the such shall have to submit their examinations form to available one more chance for the same. तो यहाँ पे इन्होंने यही चीज़ कहा गया है कि जो स्टूडेंट जुलाई में यानी कि 15 जुलाई तक वो Assignment अपलोड नहीं कर पाएंगे कुछ वैलिड रीज़न के कारण, तो उनको दोबारा से मौका दिया जाएगा अगस्त के स्टार्टिंग में। उनको सेम एग्ज़ाम फॉर्म भरवाए जाएंगे और फिर आपको सेम Assignment बनाने का मौका दिया जाएगा, एक नई अपॉर्चुनिटी दी जाएगी दोबारा से। बट अब क्या हो रहा है कि जब स्टूडेंट इस प्रॉब्लम को लेकर SOL को ईमेल कर रहे हैं तो वो अब ये कह रहे हैं कि नहीं, अब उनको सेकंड चांस नहीं दिया जाएगा, जो इतना टाइम अभी तक दिया था हमने वो इनफ था। और ऐसा लाजमी भी है कि जितना उन्होंने टाइम दिया था, कम से कम 18-20 दिन का टाइम दिया था उन्होंने, तो या it's a enough for Assignment. But उन बच्चों को क्या जो अभी फ़िलहाल किसी ना किसी रूरल एरिया में फंसे हुए हैं, उनके पास ना तो कुछ ऐसा फ़ोन वगैरह है और ना ही कुछ साधन है जिसकी वजह से वो इस टाइम पे नहीं बना पा रहे हैं। और उन बच्चों का क्या जो फ़िलहाल बीमार भी हुए हैं कहीं ना कहीं जगह पे, क्योंकि वहाँ पे फ्लड्स वगैरह और मौसम वेदर कहीं ज़्यादा ख़राब है, तो वो अब बीमार भी हो सकते हैं। तो उन बच्चों का क्या आखिर, तो वो बच्चे कैसे Assignment देंगे, उनका तो उनको सोचना पड़ेगा ना, क्योंकि वो जो स्टूडेंट है वो काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके यहाँ तक आए हैं और अब उनके पास एक साधन नहीं है, कुछ वैलिड रीज़न है जिनकी वजह से वो Assignment नहीं दे पाए हैं। तो उनके लिए उनको सोचना चाहिए SOL वालों को, ऐसा नहीं कि उन बच्चों की तरफ चले जाएं बिल्कुल ही जो, अ, Assignment सबमिट करके भी Assignment अपलोड नहीं किए या फिर गलतियां जानबूझ के कर रहे हैं।
उनको इग्नोर करके एक बार उन बच्चों के बारे में सोचना चाहिए जो काफ़ी फंसे हुए हैं प्रॉब्लम्स में। तो उनको सोचना चाहिए क्योंकि उन्होंने पहले ही जब गाइडलाइंस में ये चीज़ कह दी है कि अगस्त में उनको एग्ज़ाम दोबारा देने का मौका मिलेगा या फिर Assignment देने का दोबारा से मौका मिलेगा, तो इस बात से मुकरना नहीं चाहिए, बट वो मुकर रहे हैं। तो आपको एक काम करना है जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जिससे कि हो सकता है ये प्रॉब्लम ठीक हो जाए और वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अब आप लोगों के हाथ में ही है, तो आप ही वो कर सकते हो। तो प्लीज़ ध्यान से सुनें आपको क्या करना है। तो ये जो स्क्रीन पे आपको जो ये ईमेल दिख रहा है, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा ईमेल, तो आपको वो ईमेल पे आपको मेल करना है SOL वालों को वैलिड रीज़न के साथ कि क्यों Assignment को दोबारा से कराना चाहिए और हाँ वो क्यों अपने बात से मुकर रहे हैं जबकि उन्होंने गाइडलाइंस में साफ तौर पे कहा था, जो आप सेवन पॉइंट ये देख रहे हैं। तो उनको ये चीज़ आप मेल करिए, एवरी स्टूडेंट को मेल करना है, हर एक स्टूडेंट मेल करेंगे। ऐसा नहीं है कि वे स्टूडेंट मेल ना करें जिन्होंने अपने Assignment पूरे कर लिए हैं और सिर्फ वो स्टूडेंट मेल करें, क्योंकि इससे क्या होगा कि कम मेल पहुंचेगा उनके पास तो वो फिर ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे। तो आपको हेल्प करनी चाहिए उनकी भी जिन्होंने Assignment अपलोड कर नहीं पाए अभी, तो आप सब जाके मेल करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेल्स SOL वालों को पहुँचे और वो इसका सॉल्यूशन निकालें, क्योंकि सॉल्यूशन आप ही निकाल सकते हैं। और इसका एक एग्जांपल और भी है कि सॉल्यूशन निकला भी है पहले मेल के थ्रू, और वो एग्जांपल क्या है कि जब Assignment के अपलोड के ऑप्शन आ गए थे तो उस टाइम पे ऊपर में एक चीज़ लिखी हुई थी, वो थी नोट सेकंड चांस का। सेकंड चांस नहीं देने वाले थे, एक डिक्लेरेशन दिया गया था उसमें कि आप केयरफुली Assignment अपलोड करें, आपको सेकंड चांस नहीं दिया जाएगा। बट क्योंकि कई स्टूडेंट ने मेल किया था, मैंने भी उस पर वीडियो बनाया था और मैंने कहा था मेल करने को, और कई सारे स्टूडेंट ने मेल किया था, तो देखा जैसे कि आप अब आप देख सकते हैं कि जब मेल किया तो उसके जस्ट एक दो दिन बाद री अपलोड का ऑप्शन भी आने लग गया था, और फिर कई सारे स्टूडेंट ने अपने Assignment को वापस से रिक्वेस्ट डाला उन्होंने री अपलोड का और दोबारा से अपलोड किया। तो ये हो किस लिए पाया, क्योंकि आप सबने मेल किया। इसलिए अगर आप अभी फिर मेल करेंगे इस चीज़ के बारे में तो इसका सॉल्यूशन ज़रूर आएगा। SOL वालों को ये बात माननी पड़ेगी कि हाँ कई स्टूडेंट को प्रॉब्लम है, एक्चुअली प्रॉब्लम है, उनको दोबारा उनको देना चाहिए और वो इसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो मैं आपसे इतना ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ आप सब हेल्प करें उन स्टूडेंट की जो Assignment अपलोड नहीं कर पाए हैं, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं इस टाइम पे। और कई स्टूडेंट जिन्होंने गलत Assignment अपलोड कर दिया उनके री अपलोड के ऑप्शन अब नहीं आ रहे क्योंकि अब तो क्लोज़ हो चुके हैं, तो उनके लिए भी आप प्लीज़ ईमेल करें। तो आप ईमेल में क्या-क्या टाइप कर सकते हैं मैं आपको वो थोड़ी बहुत बता देता हूँ कि आपको क्या मेल करना है।
आप मेल में उनको वैलिड रीज़न दीजिए। जो स्टूडेंट जो एक्चुअल में असाइनमेंट अपलोड नहीं कर पाए किसी रीज़न से, तो वो बिल्कुल एकदम वैलिड रीज़न देंगे। कई स्टूडेंट उनके साइड लेके वैलिड रीज़न देंगे जो असाइनमेंट अपलोड नहीं कर पाए हैं, या फिर उनके फ्रेंड्स हो सकते हैं, उनके कलीग हो सकते हैं, वो आपके आसपास के कोई ना कोई हो सकते हैं। SOL वालों को वो गाइडलाइंस के डिसीज़न को बार बार याद दिलाना है कि जो उन्होंने लिया था वो उस, उस बात से वो पीछे नहीं हट सकते, तो उसके रिगार्डिंग आपको रीज़न दे दे के आपको अप ईमेल सेंड करना है। सो, फिर आज की वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आप उन स्टूडेंट का हेल्प करेंगे जिन्होंने असाइनमेंट फ़िलहाल के लिए अपलोड नहीं कर पाए हैं, तो प्लीज़ आप उनकी हेल्प करें जाकर और अभी के अभी ईमेल करें। ज़्यादा से ज़्यादा ईमेल जितना आप कर सकते हो उतना आप करने की कोशिश करें ताकि SOL वाले इसका सोल्यूशन निकालें। बस आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।